Let's talk about time management. So हमारे पास यहाँ पर अगर Physics exam की बात करें तो Physics exam के पहले हमारे पास छः दिन का गैप है। इन छः दिन के गैप में जो हम करते हैं वही डिपेंड करेगा, हमारा डिसाइड करेगा केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स कैसे जाता है। अगर मैं स्टूडेंट होता तो मैं क्या करता, मुझे पता है केमिस्ट्री में दो पार्ट्स होते हैं, केमिस्ट्री वन, केमिस्ट्री टू। मुझे पता है मैथमेटिक्स में भी दो पार्ट्स होते हैं जिसका नाम है मैथ्स वन एंड मैथ्स टू। मैं क्या कर देता, दोनों में से एक एक पार्ट पहले ही इन तीन दिनों के अंदर ख़त्म कर देता। ओके, अब यहाँ पे ऐसा नहीं चलेगा कि सर कैम वन करेंगे कैम टू, जो आपको लग रहा है, क्योंकि पढ़ना आपको है, डिसीजन आपको लेना है। तो एक केमिस्ट्री का पार्ट इन तीनों दिन के गैप में ख़त्म कर दो, अच्छे से रिवीजन करके पूरा परफेक्ट कर दो, इतने इंटेंसिटी से रिवाइज कर दो ताकि केमिस्ट्री के पेपर के दिन आपका चार घंटे में वो पार्ट हो जाए, चार घंटे में। ओके, इतना इंटेंसिटी से इसको अभी ही आ, समाप्त कर दो। बात करें मैथ्स की, मैथ्स का भी कोई ना एक, कोई भी एक पार्ट जो आपको समझ में आ रहा है इन तीन दिनों में आप उस एक मैथ्स के पार्ट को भी फिनिश अप कर सकते हो। ठीक है, सो ऐसे करते करते आप यहाँ पे तीन पार्ट्स, दो चीज़ें आप समाप्त कर दोगे। तब क्या होगा, देखो Physics का exam आप देख के आओगे आधा दिन सोने में चला जाता है, पता है आपको, ये चीज़ आपको पता नहीं होगी। Physics का exam देख के आते हैं ना स्टूडेंट्स, ऐसे रिलैक्स फील होते हैं, कई कई सो ही जाते हैं एकदम, या फिर किन की नींद खराब हो जाती है, नींद में पढ़ने की वजह से क्वालिटी डाउन हो जाती है, तो हेल्थ इश्यूज होना स्टार्ट हो जाते हैं आफ्टर Physics exam. ये हर साल का है, स्टेटिस्टिक्स से पहले ही अवेयर कर दे रहा हूँ। ओके, तो बेसिकली आपको पहले एक एक सब्जेक्ट यहाँ पे करके रख देना है। कुछ स्टूडेंट्स कहेंगे सर यार टाइम कम पड़ेगा हमको, तीन दिन में हमारे लिए पॉसिबल नहीं है कि इतना सब कुछ कर पाना। ठीक है, आप सातवीं तारीख का पच्चीस परसेंट दिन भी ले लो। ओके, सेवेंथ तारीख का twenty five percent of the day ले लो, बट एनी how chemistry का कोई भी एक पार्ट, मैथ्स का कोई भी एक पार्ट आप पहले ही इनको ख़त्म कर दो। ठीक है, तो इतना कर दोगे तो आपने केमिस्ट्री और मैथ्स के पेपर की तैयारी कर दी। आते हैं Physics के ऊपर। Physics के अंदर हमारे पास सोलह चैप्टर्स हैं। सोलह में से सबसे पहली पहली बात डिपेंड करता है कि आप कितने चैप्टर्स यहाँ पे करने वाले हो। जो चैप्टर्स आप करने वाले हो उसमें से जो इजी चैप्टर्स हैं, जो आपके फेवरेट चैप्टर्स हैं, जिनमें आपको कॉन्फिडेंस है, पहले ज़िंदगी में याद रखना, कभी भी वही चैप्टर करना। ओके, फर्स्ट प्रायोरिटी उन्हीं चैप्टर्स को देना जो आपको कॉन्फिडेंस दिलाते हैं, जो आपके फेवरेट चैप्टर्स हैं, जो आपको आते हैं। होता क्या है, स्टूडेंट्स बोलते हैं ये ये तो ईजी है, ये तो मैं सीधा नौ तारीख को करूँगा। ओके, तो होता क्या है, नौ तारीख को जो प्रेशर होता है आपके लाइफ में, प्रेशर यहाँ पे पहुँच चुका होता है। ओके, इजी चीज़ भी आप बोलते हो ये ये मैंने पढ़ा था, ऐसे हो जाता है, तो वो नौबत नहीं आने देना, उसको पहले ही सॉर्ट आउट कर दो।
पहले ही उसको सॉर्ट आउट कर दो। एटलीस्ट समझो पाँच चैप्टर हैं जिनको आपको अच्छे से आते हैं, आपको कॉन्फिडेंस है, बस बात ख़त्म। आप पाँच चैप्टर करोगे, आपके अंदर में कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि मैंने राहुल पाँच चैप्टर मैंने कर दिए, पाँच कर दिए तो अब हम धीरे धीरे करते जाएँगे। तो ऐसे करते करते आप नीचे से ऊपर हाई जंप करते जाओ एंड then आप एग्जाम के लिए प्रोसीड अप कर सकते हो। Wish you all the very best for your exam. यही है Time Management. यहाँ तक सातवां दिन थोड़ा सा लेना, ज़्यादा सातवां दिन नहीं ले लेना, पता चला सातवें दिन शाम तक यही कर रहे हो, ना ना ना, शाम वाम तक नहीं करना, फिर Physics के लिए ढाई दिन बच जाएगा, ऐसा मत करो। Physics है इधर इतना, एक तो पहचान है Physics वालों का, छः दिन तुमको छुट्टी दिलवाया है Physics में, समझ रहे हो। तो <laughs> सातवां दिन बहुत मिनिमम लेना, बहुत मिनिमम, ओके, बहुत मिनिमम एक्सटेंट तक लेना। चलिए इसी के साथ साथ मैथ्स पढ़ने के लिए थ्योरम प्रैक्टिस और सम्स ओवरव्यू चाहिए तो आपका मैथ्स हो जाएगा। अ, ऐसा थोड़ी है कि आप मैथ्स का पूरा टेक्स्ट बुक सॉल्व करने बैठोगे तो हो जाएगा। केमिस्ट्री के लिए टाइम चाहिए तो इस वजह से अभी से टाइम देना स्टार्ट कर दो। एंड एक और चीज़ मुझे कहनी थी, चैनल पे बार बार खुद ही चेक करते रहो। अभी मैं इतने, इतनी वीडियोस डालते जाऊंगा, short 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 video के नोटिफिकेशन आएगी ही नहीं आपको। Important to the point, important to the point, तो खुद ही चैनल को चेक करते रहो या तो Telegram ग्रुप को ज्वाइन करके रखो। And lastly and not the least, अगर बोर्ड एग्जाम्स में आपको एक्स्ट्रा सपोर्ट की ज़रूरत है, बैकअप बैच पूरी की पूरी तैयार है। बोर्ड एग्जाम के एक दिन पहले आपके बारह-बारह घंटे लेक्चर्स होंगे। आपको कॉन्फिडेंस नहीं है, सारे अटेंड करो। डाउट पूछ के आना है, फटाफट डाउट पूछ के विद इन थ्री फाइव मिनट्स अपना डाउट पूछ के फटाफट पढ़ने के लिए चले जाओ। ऐसे करते करते सारे बोर्ड एग्जाम्स के आपके बैकअप क्लासेस आपके तैयार हैं। बैकअप एकदम immediate confidence, immediate mental and moral support चाहिए, सब तैयार है। और यही बैच आपकी चलेगी for MHTCET by the Eklavya team. Okay, so Eklavya के जो आपके टीचर्स हैं यूट्यूब पे, यही बैच आपकी रैंकर्स बेंच को कंटिन्यू करेंगे फॉर MHTCET। सो दोनों इसमें इंक्लूडेड है, ये भी इंक्लूडेड है एज वेल एज बोर्ड्स भी इंक्लूडेड हैं। Noon App डाउनलोड करना है एंड यूज दिस रेफरल, क्योंकि ऐप पे प्राइस ज़्यादा दिखाएगा, वो ऑनलाइन दुनिया का नियम है। तो ये आपके पास बैकअप है। मॉरल सपोर्ट डाउन हो रहा है कभी भी याद रखो, केमिस्ट्री हो, मैथ्स हो, moral support mental level low होना चालू कर रहे हो, लो में टाइम वेस्ट मत करना, पहले ही अवेयर कर रहा हूँ। ओके चलिए, so wish you all the very best for your boards. You have a backup plan. And ये था आपका Time Management का शेड्यूल। चैनल को चेक करते रहना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आती रहेंगी।